दोस्तो हर इंसान अपने जीवन में शुभता और शुधता को भापना चाहता है हर इंसान ये जानना चाहता है कि उसके साथ होने वाली घटना शुभ है या शुभ कई बार लोग ये जानना चाहते होते हैं कि जो पक्षी या पशु वो रोज देखते हैं उनकी आवास सुनते हैं वो उनके लिए शुभ है या फिर शुभ तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ शगुन और अब शगुन बताएंगे दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक करिएगा दोस्तो के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा दोस्तो हमारे आसपस जो भी वातवरण है उसमें कई तरह के पक्षी, जीवजन्तू, कीट पतंगी भी रहते हैं हम इस संसार में अकेले नहीं रहते कुद्रत की ये धरोहर हमें कई चीजों का एहसास दिलाती है कई चीजें हमारे लिए शुब होती है और कई चीजें हमारे लिए अशुब होती है दोस्तो हमारे शास्त्रों में बहुत सारी चीजों के बारे में बताया गया है दोस्तो हमारे धर्मों में भी पशुबक्षियों का बहुत ही महत्व है क्योंकि सभी देवी देवताओं की अपना अलग-अलग वाहन होता है जिसमें कई सारे पशूव वो पक्षी शामिल है जैसे भगवान कार्तिके का वाहन मोर है तो सरस्वती माता जीहांस पर विराजित है विष्णु भगवान का वाहन गरुड है तो शनी देव का वाहन कोवा है भोले बाबा का वाहन नंदी है यानि बैल है लक्षमी जी का वाहन उल्लू है तो गनेश भगवान का वाहन मूशक यानि चूहा है दोस्तों माना गया है कि इन वाहनों की सेवा करने से भी शुबफल प्राप्त होता है हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि गाएं और कुत्ते को रोटी खिलानी चाहिए पक्षियों को दाना डालना चाहिए इससे आपके घर में सकरात्मक्ता आती है आज हम आपको बताएंगे कि पक्षि किस तरह आपके लिए शुब और अशुब प्रभाव लेकर आते हैं ताकि आप इसके बारे में सचेत हो जाएं तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो नमबर एक पर है तोता दोस्तो अगर आपने घर में कभी तोते को देखा हो कि तोता कभी कभी ही किसी के घर में अचानक आ जाए तो उसे क्या समझना चाहिए तो दोस्तो अगर तोता आपके घर पर आता है तो इससे आपको समझना चाहिए कि आपको जल्द ही धन लाब होने वाला है या फिर आपको कहीं गड़ा हुआ धन प्राप्त होने वाला है या फिर कहीं पर आपका पैसा रुका हुआ है वो पैसा आपको मिलने के योग बन रहे है यदि कहीं आपने निवेश किया है वहाँ पर आपको लाब प्राप्त होगा इस तरह तोते का आपके घर पर आना बहुत ही शुब माना गया है नमबर दो कववा यदि कववा आपकी छट पर आकर बोलता है तो इसका मतलब ये है कि जल्दी ही आपके घर महमान आने वाले हैं कववे का आना शुब माना जाता है नमबर तीन उल्लू दोस्तो अगर आपको अपने घर की छट पर या आसपास कहीं उल्लू दिखाई दे तो समझ लें कि कुछ न कुछ शुब होने वाला है क्योंकि उल्लू दिखाई देना शुब माना जाता है दोस्तो उल्लू लक्ष्मी माता का वाहन है और ऐसा कहा जाता है कि लक्ष्मी माता ब्रह्म महूरत में उल्लू पर बैठ कर ब्रह्माण का चक्कर लगाती है और जो घर उन्हें पसंद आ जाता है उन्ही में उनका आगमन हो जाता है इसलिए यदि आपको सुभे उल्लू के धर्शन हो तो ये आपके लिए बहुत ही शुब संकेत है आप समझ जाएं कि आपको जल्द ही धनलाब होने वाला है नमबर चार चमगादड दोस्तो जितना शुब उल्लू होता है उतना ही अशुब चमगादड को माना जाता है अगर आपके घर में चमगादड आने लगता है तो समझ लीजिए ये किसी की मौत का संकेत दर्शाता है चमगादड को बहुत अशुब माना जाता है क्योंकि हमारे बड़े बुजर्ग भी बताते हैं कि चमगादड जिस घर में आता है वहाँ पर ये उजाड ही चाहता है इसलिए ये पुराने किले और खंधरों में अधिक पाये जाते हैं अगर आपको दिन में कभी मुर्गे की आवाज सुनाई दे तो ये किसी पुराने मित्र से मुलाकाद का योग दर्शाते हैं कि अगर कोई आपका पुराना मित्र है उससे आप मिल सकते हैं नमबर छे टिटहरी दोस्तो ऐसा माना चाता है कि अगर टिटहरी पेड़ पर घोसला बनाती कभी दिखाई दे तो समझ लेना कि जल्द ही भुकम पाने वाला है क्योंकि टिटहरी कभी भी पेड़ पर घोसला नहीं बनाती है ये जमीन पर ही अपने अंडे देती है नमबर साथ मोर दोस्तो मोर शिव पुत्रकार्तिके का वाहन है भगवान क्रिश्न के मुकुट में लगा मोर का पंख इस पक्षी के महत्व को दर्शाता है कई धार्मिक कथाओं में मोर को उच्च दर्जब प्राप्त है दोस्तो यदि आपको सुभे उटकर मोर दिख जाए तो बहुती शुब माना जाता है इसके अलावा ऐसा भी माना गया है कि अगर आप मोर पंख को अपने घर पर लगाते हैं और सुभे उटकर सबसे पहले इसके दर्शन करते हैं तो ये आपके लिए बहुती अच्छा रहता है ये आपके घर में सकरात्म कूर्चा लाता है और आपके लिए धन के नए साधन भी खोलता है नमबर आठ नीलकंट नीलकंट को देखने से ही भाग्य का दर्वाजा खुल जाता है ये एक पवित्र पक्षी माना जाता है दशहरे पर लोग इसका दर्शन करने के लिए बहुती उच्छाहित रहते हैं यदि आपको सुभे उठते ही नीलकंट के दर्शन हो तो ये बहुती शुभ माना जाता है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिए ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद